हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? अच्छे हो, बढ़िया हो? बिल्कुल ऐसे रहिएगा। और I hope आपके जितने भी पेपर हुए हैं ये बहुत अच्छे रहे होंगे। और मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि पेपर अच्छे रहो या फिर थोड़े बहुत अच्छे ना हो, इसके बारे में ज़्यादा मत सोचिएगा। आपके हाथ में जो था आपने अपना बेस्ट दिया। अब देखते हैं कि आगे रिजल्ट क्या आएगा। लेकिन अब मेरा पेपर बचा हुआ है इनडायरेक्ट टैक्सेस, जो आपका लास्ट पेपर होता है। और सबसे पहले ये कहूँगा कि अपनी एनर्जी मत कम करना। ये लास्ट पेपर को आपकी एनर्जी थोड़ी बहुत कम हो जाती है, पर नहीं, पूरे जोश के साथ हम इस पेपर को बहुत अच्छे से सॉल्व करेंगे, फेस करेंगे। और यस, इस बार 80 पार। बेटा अपनी पूरी पूरी ताकत लगा देना और एक डिक्लेरेशन ये यूनिवर्स को देना कि यस, आईडीटी में हम अबव 80 जाएंगे। सोच बहुत बड़ा काम करती है। तो आप जिसका वेट कर रहे थे आज हम लेने वाले हैं, और वो है वन डे बिफोर एग्जामिनेशन आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा क्योंकि मुझे पता है <clears throat> कि आपका टाइम बहुत प्रीशियस है, तो आपका ज़्यादा टाइम मैं यहाँ पे नहीं लूँगा। मैं फटाफट यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज स्ट्रेटजी बता देता हूँ। और आपका जो प्लानिंग है, यानी डीटी का पेपर होने के बाद अगर आप 6 बजे से पढ़ना चालू करोगे तो 6 बजे से तो जब तक आपका आईडीटी का पेपर स्टार्ट नहीं होता है तब तक आपकी कंप्लीट प्लानिंग कैसी होनी चाहिए, आपका शेड्यूल कैसा होना चाहिए, उसके बारे में फटाफट बात करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्विकली आपको ओवरलुक करके देता हूँ, टॉपिक वाइज हर टॉपिक को किस तरह से आपने पढ़ना चाहिए ये आपके सामने बता देता हूँ। चलिए, सो दोस्तों, आर you ready? जोर से बोलो, हाउस द जोश? हाय सर। चलिए यहाँ पे आ, सबसे पहले goods and service tax topic wise फटाफट देख लेते हैं। आ, जब आप बेसिक इंट्रोडक्शन वाला मॉडल, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन वाला मॉडल पढ़ोगे तो ये तीन आर्टिकल बस पढ़ के जाना। 40-50 पेजेस का मॉडल है, ज़्यादा टाइम मत वेस्ट करना। ओके, ये तीन आर्टिकल, आर्टिकल 246A, 269A और 279A जो यहाँ पे सोर्स एंट्री है फॉर जीएसटी, ये अच्छे से पढ़ के जाना। Plus applicability of tobacco, opium, petroleum product, GST कैसे अप्लीकेबल होगा उसके बारे में मैंने यहाँ पे एक आपको टेबल बना के दिया वो। और जीएसटी काउंसिल के क्या रोल है वो एक पढ़ लेना, मैंने यहाँ नहीं भी दिया होगा तो जो जो मुझे याद आएगा वो मैं बता दूंगा। जीएसटी काउंसिल का रोल और format of utilisation of ITC, ITC कैसे आपने यूज करना चाहिए, एक बार आपने फॉर्मेट देख के चले जाना। अब आपको एक बात बता दूं बेटा यहाँ पे कि ये गिन कर 4 से 5 पेज जो है अच्छे से पढ़ के जाना और ये मॉडल खत्म कर देना, इससे ज़्यादा इसको टाइम नहीं देना चाहिए। मेरे हिसाब से गिन कर 15 मिनट्स आपको ये टॉपिक वाइज टाइम जाना चाहिए।
आईसीएआई प्रैक्टिस क्वेश्चन, इस क्वेश्चन मैंने देखो यहाँ पे जब आ, आपके क्वेश्चंस कौन से करने हैं तो मैंने पहले तो दिया आईसीएआई प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे, तो उनके भी क्वेश्चन आप कर सकते हो। अदरवाइज हमारे क्वेश्चनर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने दिए हैं, दोनों तो आपको पॉसिबल नहीं है। हमारे क्वेश्चनर में मैंने जो है आ, वो यहाँ पे कवर किए आईसीएआई के सभी क्वेश्चंस, लेकिन आपको मैं यहाँ क्वेश्चन से रिलेटेड दो स्ट्रेटेजी बताता हूँ, पर एक फॉलो करना, पहले डिसाइड कर लेना है कि क्या करना है। आप आईसीएआई के प्रैक्टिस क्वेश्चन और रिलेटेड एमसीक्यू क्वेश्चंस भी देख सकते हो, या फिर हमारे क्वेश्चन से आप सब्जेक्टिव क्वेश्चंस और एमसीक्यू जो मैं यहाँ बता रहा हूँ ये रीड करके जाओ, डेफिनेटली आपको काम आएगा। Now now next chapter number two and three, charge of tax and concept of supply. अब देखो इसमें आपको पढ़ना क्या है अच्छे से, उसके बाद में सेक्शंस ये लर्न करके जाना है, सेक्शंस टू बी रिमेंबर, मतलब ये सेक्शन नंबर आपको लर्न करके जाना है, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फ्रॉम क्वेश्चनर क्या क्या पढ़ना है मैं आपको बता देता हूँ। चलिए सबसे पहले तो इस बार यूनियन टेरिटरी की डेफिनेशन, साथ साथ में अमेंडमेंट नोट्स रखना, जब आप ये देख रहे हो तो अमेंडमेंट नोट्स भी साथ में रखना, और यूनियन टेरिटरी से रिलेटेड मैंने जो भी अमेंडमेंट्स में दिया वो अच्छे से पढ़ने का ना। जहाँ सप्लाई का चार्ट है बेटा, तो सप्लाई का चार्ट यहाँ पे सप्लाई रेगुलर बुक से मत करना, टाइम वेस्ट मत करना, सीधा सीधा चार्ट लेना, फटाफट ओवरलुक कर लेना, गिन कर आपको 10 से 15 मिनट लगने चाहिए। डीडीपी का एक कंसेप्ट है वो अच्छे से पढ़ के जाना, और कुछ डेफिनेशन जैसे रिसिपिएंट की, एग्जाम सप्लाई की और कंपोजिट मिक्स सप्लाई की डेफिनेशन जो है अच्छे से पढ़ के जाना है आपको। क्लैरिफिकेशन में इस बार आपके एग्जाम के लिए लिकर लाइसेंस वाला clarification, display of name on name plate by charitable institution, principal agent और डीएसए, इस पे सवाल पूछे जा सकते हैं। अदर क्लैरिफिकेशंस आप रीड करके जा सकते हो, लेकिन ये क्लैरिफिकेशंस आप अच्छे से करके जाइएगा। नाउ आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस आइदर आपको आईसीएआई का प्रैक्टिस क्वेश्चन वो आप सॉल्व कर सकते हो, लेकिन अगर वो सॉल्व नहीं करना है, मैं ये ऑप्शन इसलिए दे रहा हूँ कि बहुत से पुराने स्टूडेंट है, दो साल तीन साल, और हर अटेम्प्ट में मेरा क्वेश्चन बदलता है, तो हो सकता है कि वो क्वेश्चंस मैच ना करे। मेरे लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है कि आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन ये जो है मैं मैच करके दूँ, ये मुझे मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए बेटा आपके पास बहुत पुराना क्वेश्चन होगा तो आपके लिए बेस्ट सजेशन है कि आईसीएआई का प्रैक्टिस क्वेश्चंस ले और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो है आप सॉल्व करें, जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगता है। अदरवाइज हमारे क्वेश्चनर के कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे दिए हैं, वो क्वेश्चंस आप जो है रीड कर सकते हो। अब देखो इतने सारे क्वेश्चंस मैंने दिए मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट, पर आपके टाइम के हिसाब से आपको मैनेज करना है, जितना आपके टाइम में मैनेज होता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उतने क्वेश्चंस आपको रीड करके जाना है, क्योंकि हम ज़्यादा तो टाइम नहीं ला सकते दोस्तों। तो चलिए ओके, इस तरह से आपको इस चैप्टर की प्लानिंग करनी है। ये चैप्टर आपका क्वेश्चनर के साथ मिला के एक घंटे में खत्म हो जाना चाहिए, इस तरह से आपको प्लान करना है। उसके बाद में नेक्स्ट बेटा यहाँ पे रिवर्स चार्ज एंड ईसीओ, इस चैप्टर में इस बार रिवर्स चार्ज में कौन कौन से सर्विसेज आपको अच्छे से पढ़ के जाना है, वो है जीटीए का जो कंप्लीट चार्ट 12% वाला, 5% वाला और एग्जम्पशन मिला के, उसके बाद में लीगल सर्विस विथ एग्जम्पशन, हाँ लीगल सर्विस का रिवर्स चार्ज इसके साथ वो एग्जम्पशन भी कवर कर लेना, यानी आपका दोनों भी कवर हो जाएगा। Copyright service, security service, renting of motor vehicle, हाँ रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल मुझे थोड़ा इंपॉर्टेंट लगता है, वो अच्छे से पढ़ के जाना। और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट जहाँ केस स्टडी आ सकती है वो है डायरेक्टर रेम्यूनरेशन। डायरेक्टर रेम्यूनरेशन पे क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी पूछा जा सकता है, तो ये जो क्लैरिफिकेशन है जो मैंने अमेंडमेंट नोट्स में कवर किया है ये जरूर पढ़ के जाना। तो इतना एटलीस्ट तो भी पहले कंप्लीट कर लेना, बात की बाकी का आपने और लुक कर लेना। उसके बाद में यहाँ पे सेक्शंस टू रिमेंबर, तो आपको ये तीन सेक्शन 93, 94 और 95 ईसीओ ये पढ़ के जाना है। एक बात और कह दूं, ईसीओ में आप एक और लुक कर लेना कि तीन सर्विसेज रिलेटेड ईसीओ जो है 95 की ईसीओ, वो जस्ट एक बार और लुक कर लेना, उसको खत्म कर देना। नेक्स्ट चैप्टर या कंपोजिशन स्कीम। मैं कंपोजिशन स्कीम के बारे में आपको ये कहूँगा कि आप जो है चैप्टर पढ़ने के बजाय चार्ट पढ़ लेना और चार्ट से ये चैप्टर फटाफट कंप्लीट कर देना। और उसके बाद में जो है बेटा यहाँ जितने ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व करो, क्योंकि कंपोजिशन स्कीम में मुझे लगता है आएगा तो प्रॉब्लम ही आएगा, तो क्वेश्चनर से आप जितने ज़्यादा प्रैक्टिस प्रॉब्लम सॉल्व कर सको या आईसीआई के प्रैक्टिस क्वेश्चन से इसके एमसीक्यू आप प्रॉब्लम जितने सॉल्व करो वो ज़्यादा अच्छा है। तो ये चैप्टर आपको कैसे रीड करना है, ये चैप्टर रीड करते वक्त आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग पे ज़्यादा जाना है या एमसीक्यू पे ज़्यादा जाना है रादर देन चैप्टर कंप्लीशन। यानी आप अगर रेगुलर बुक से चैप्टर कंप्लीशन में लग गए तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो डायरेक्टली प्रॉब्लम पे अटैक करो, तो चार्ट पढ़ लेना, प्रॉब्लम सॉल्विंग पे एम्फेसाइज करना। यहाँ इंटरेस्ट के इम्पैक्ट, जैसे इंटरेस्ट ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट, बहुत से स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है। तो ऐसे सिचुएशन में मैंने एक समरी बनाई है, समरी कहाँ से मिलेगी आपको बताऊंगा, जिसमें मैंने हर प्रॉब्लम लेके समझाया कि आपको इंटरेस्ट का यहाँ एडजस्टमेंट कैसे करनी है, in specially in case of composition scheme, तो वो समरी जरूर पढ़ के जाना है। एक इंपॉर्टेंट बात आप सबके लिए कह देता हूँ कि आईसीआई ने क्लैरिफाई कर दिया है कि जो 10-2 की कंडीशंस है, यानी इंटरस्टेट सप्लाई है, नॉन टैक्सेबल सप्लाई वाली कंडीशन है, ये प्रीवियस ईयर में अप्लीकेबल नहीं होगी, ये करंट ईयर में ही अप्लीकेबल होगी। मतलब आपने अगर प्रीवियस ईयर में इंटरस्टेट सप्लाई किया होगा, आपने नॉन टैक्सेबल सप्लाई किया होगा, तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ आपकी कंपोजिशन स्कीम विड्रॉ नहीं होगी। आ, तो 10-2 में जितनी भी कंडीशंस दी है वो प्रीवियस ईयर के लिए अप्लीकेबल नहीं है। तो ये टेन टू ए की में भी अप्लीकेबल होगा, यानी टेन टू ए जो प्रीडोमिनेटली सर्विस प्रोवाइडर के लिए, उसको भी प्रीवियस ईयर में अप्लीकेबल नहीं होगा, करंट ईयर में ही अप्लीकेबल होगा। और करंट ईयर में अप्लीकेबल होने का मतलब क्या, मतलब ये है कि करंट ईयर में जब भी आपने इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई या एक्सेट्रा सप्लाई किया उस दिन विड्रॉ होगा। तो बस मेरा ये कहना है कि टेन टू की कंडीशन प्रीवियस ईयर के लिए लागू नहीं होगी। प्रीवियस ईयर में आपने ये सभी ट्रांजेक्शन्स किए होंगे तो भी आपको करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी।
ये चैप्टर में आप चार्ट और प्रॉब्लम सॉल्विंग पे ज़्यादा एम्फोसाइज करें। उसके बाद में हाँ next chapter time of supply. Time of supply भी मैं आपको ये कहूँगा कि जो मैंने आपको बूस्टर में चार्ट दिया होगा या फिर मैंने आपको यहाँ वॉल चार्ट दिए होंगे, उस पर ज़्यादा एम्फोसाइज करो और डायरेक्ट प्रॉब्लम सॉल्विंग देखो। जितने ज़्यादा प्रॉब्लम्स, जैसे मैंने यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स दिए हैं, तो जितने ज़्यादा आप प्रॉब्लम सॉल्व करो उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा। हाँ, कौन से एरिया में आपने फोकस करना चाहिए, तो चार्ट रिवीजन। ओके, आप आरसीएम में टीओएस कैसे फिक्स होते हैं या एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस में टीओएस कैसे फिक्स होते हैं, ये एरिया में ज़्यादा फोकस करना। और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स या सर्विस अप्रूवल और रिटर्न बेसिस पे टीओएस कैसे फिक्स होता है, एक मैंने टेबल आपको बना के दिया है, वो टेबल अच्छे से पढ़ के जाना और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपने पढ़ के जाना है। आपको सेक्शंस रिमेंबर करने के लिए लिस्ट मैंने यहाँ पे दी है कि कौन-कौन से सेक्शंस आपको याद रहने चाहिए। उसके बाद में हम अगर वैल्यू ऑफ सप्लाई की बात करें बेटा, तो वैल्यू ऑफ सप्लाई भी डायरेक्टली चार्ट पढ़ना है आपको। चार्ट से ये पंद्रह मिनट में खत्म कर देना है, उससे ज़्यादा टाइम नहीं देना है आपको। अब चार्ट खत्म होने के बाद कहाँ एम्फोसाइज करना है, तो मैं आपको कहूँगा डिस्काउंट स्कीम, यानी जो अलग-अलग डिस्काउंट है, buy one get one free and etcetera, जो हमने क्लैरिफिकेशन देखे थे उस क्लैरिफिकेशन पे ज़्यादा ध्यान देना है। प्रॉब्लम प्रेजेंटेशन पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है कि प्रेजेंटेशन कैसा किया जाए। रफ में एक दो प्रॉब्लम का आपको प्रेजेंटेशन कर लेना है। रूल 28, 30 और रूल 32। रूल 28 जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है उसका वैल्यूएशन कैसे होगा, स्पेशली दो प्रोविजो जो वहां पे दिए उस पर आपने ज़्यादा एम्फेसाइज करना है। रूल 30 में कॉस्ट बेस्ड वैल्यूएशन जो है कैसे होगा, और रूल 32 में, हाँ रूल 32 आप अच्छे से पढ़ के जाना, जिसमें इंश्योरेंस एजेंट वाला है, जिसमें यहाँ पे एयर ट्रैवल एजेंट है, यहाँ पे सेकेंड हैंड गुड्स की मार्जिनल स्कीम है, ये एरिया में थोड़ा अच्छे से पढ़ के जाना। अब मैं आपको एक बात कह देता हूँ, ये भी आईसीएआई ने क्लैरिफाई कर दिया है कि रूल 32 में जो सेकेंड हैंड गुड्स है उसके क्वार्टर जो निकाले जाएंगे वो कैलेंडर क्वार्टर बेस लिया जाएगा। मतलब क्या, मैं, मैंने आ, हाँ अपने वीडियोस में कहा था कि नहीं, आपको इनवॉइस से, यानी जब गुड्स आपका फॉरफिट हो जाता है क्योंकि आपने इंस्टॉलमेंट नहीं दी, तो वो सिचुएशन में आपका जो ओरिजिनल इनवॉइस है इनवॉइस की डेट से क्वार्टर लेना है, पर नहीं बेटा, आपको जो है यहाँ पे कैलेंडर क्वार्टर ही लेना है और कैलेंडर क्वार्टर के बेस पे कैलकुलेट करना है। कैलेंडर क्वार्टर कैसे कैलकुलेट करते हैं हमने रूल 42 और 43 में देखा था, तो वो बेस लेना है। तो ये मैंने क्लैरिफिकेशन देना था। यहाँ सेक्शन 15 याद रखना है और रिलेटेड रूल्स जो है, ये रूल्स ये जो मैंने इंपॉर्टेंट कहे याद, याद रखना है। उसके बाद में यहाँ पे आरटीपी के जो आपकी जो आरटीपी है, मैंने ये भी दिया कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको इस चैप्टर में रेफर करके जाना है। यानी जब ये चैप्टर कर रहे हो तो आरटीपी के पहले, सबसे पहले आरटीपी के ये क्वेश्चंस देना। टाइम मिला तो फिर आईसीआई का प्रैक्टिस क्वेश्चन या मैंने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे दिए इसके फटाफट प्रेजेंटेशंस देख लेना। और आपने कई, आपने ऑब्वियसली पढ़े होंगे तो कुछ एडजस्टमेंट पे आपने, अ, मार्क करके रखा होगा तो वो आपने देख लेना। तो मैंने एक लिस्ट बना के दिया है आपको कि आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस देख के जाना है, पर सबसे पहले आरटीपी का खत्म करना और बाद में ये क्वेश्चंस आपको देखना है, ठीक है। इसमें आपको क्लैरिफिकेशन जो है पिनाल इंटरेस्ट का क्लैरिफिकेशन अच्छे से पढ़ के जाना, उस पर ऊपर सवाल आ सकता है, और एयरपोर्ट लेवी का जो क्लैरिफिकेशन है उस पर भी सवाल आ सकता है।
उसके बाद में payment of tax, payment of tax में इस बार सेक्शन 50 में अमेंडमेंट है रिगार्डिंग टू इंटरेस्ट कैलकुलेशन, ये अच्छे से पढ़ के जाना। और मुझे लगता है कि ये एरिया अभी भी ओपन है, कैश लेजर पीएमटी 09 से ओपन हो गया है, फ्री हो गया है, तो इसके ऊपर मैंने कुछ प्रॉब्लम्स बना के दिए थे आपको। ओके, वो प्रॉब्लम देखना कि कैश लेजर का पैसा आप किधर भी शिफ्ट कर सकते हो, उसमें एक छोटा सा सवाल आ सकता है। और रूल 86 ए रिस्ट्रिक्शन ऑफ आईटीसी, इसके ऊपर भी सवाल आ सकता है। इसमें दो सेक्शन आपको लर्न करना है, सेक्शन 49 और सेक्शन 50। ये सेक्शन पे आपको जो है बेटा यहाँ लर्न, जब भी आप कोई आंसर लिखोगे तो ये रेफरेंस के लिए यूज होगा। आ, जहाँ तक क्वेश्चंस कौन से प्रैक्टिस करने हैं तो मैंने दिए आपको, पर ये ऐसा कंफ्यूज मत हो जाना, आइदर मेरे क्वेश्चन फॉलो करो या आईसीएआई का प्रैक्टिस क्वेश्चन फॉलो करो, दोनों में से कोई एक को आपको फॉलो करना है इस स्टेज पे। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट बेटा टीडीएस एंड टीसीएस। जहां तक है टीडीएस और टीसीएस, ये चैप्टर मैं कहूँगा कि आ, सीधा सीधा क्वेश्चन यान उठाना और क्वेश्चन बाजू में रेगुलर बुक रख देना, क्वेश्चन यान उठाना और कुछ नहीं समझा तो फिर आप आ, बुक में से पढ़ोगे। लेकिन इसके ऊपर आज तक जो है प्रैक्टिकल क्वेश्चन या एमसीक्यू क्वेश्चन ही पूछे गए, तो आप जितना प्रैक्टिस क्वेश्चन पे करोगे, प्रैक्टिस क्वेश्चन पे करोगे, उतना आपको हेल्प होगा। ठीक है, यहाँ दो एरिया में आपको फोकस रखना है जिसपे एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ सकता है कि भाई यहाँ टीडीएस कहाँ कहाँ अप्लीकेबल नहीं है। जैसे आपको पता होगा कि एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट दूसरे गवर्नमेंट को सप्लाई करता है, टीडीएस अप्लीकेबल नहीं है, डिफेंस के लिए बेनिफिट दिया गया है, तो ये सब, या फिर आपका कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू ढाई लाख के नीचे होगी तो टीडीएस अप्लीकेबल नहीं है। तो ये कुछ पॉइंट्स जो है आपको अच्छे से देख के जाना है। नेक्स्ट, ये एक प्रोविजो जो इंस्टीट्यूट के फेवरेट प्रोविजो है जहाँ टीडीएस नहीं लगता है, इस पे केस स्टडी आ सकती है कि लोकेशन ऑफ सप्लायर और प्लेस ऑफ सप्लाई एक स्टेट में है और रिसिपिएंट अदर स्टेट में है, तो वो केस में टीडीएस नहीं लगता है। इस पे थोड़ा आपने ख्याल रख के जाना है। और यहाँ सेक्शन दो सेक्शन लर्न करना है, सेक्शन 51 और सेक्शन 52, टीडीएस एंड टीसीएस। तो बेटा जितने सेक्शन का रेफरेंस मैं यहाँ पे ले रहा हूँ उतने सेक्शन अगर आप लर्न करके जाए एग्जाम पर्पज के लिए तो आपको डेफिनेटली फायदा होगा। फिर आते हैं आईटीसी, ये चैप्टर तो वैसे भी पूरा इंपॉर्टेंट है, लेकिन कौन-कौन से एरिया में आपको फोकस रखना है जहां पे आ, सवाल पूछे जा सकते हैं। एक है जहां तक देखा जाए रूल 36(4, रूल 36(4 में जो नॉन रिपोर्टेड का आईटीसी है 5% अभी आपके एग्जाम, सॉरी यहाँ पे 10% आपके एग्जाम के लिए किया गया है। तो ये जो 10% आपके एग्जाम के लिए किया गया इसके ऊपर सवाल आ सकता है, रिपोर्टेड और नॉन रिपोर्टेड, तो ये अच्छे से पढ़ के जाना। ब्लॉक क्रेडिट, ऑब्वियसली जब भी आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हो तो ब्लॉक क्रेडिट पे एडजस्टमेंट्स होती है, इसलिए इसको थोड़ा अच्छे से पढ़ के जाना। उसके बाद में कुछ clarification related to ITC, free gift होगा, buy one get one free होगा, बाय मोर सेव मोर होगा, तो यहाँ आईटीसी के इंपैक्ट क्या हो गए ये भी आप अच्छे से पढ़ के जाना। लेकिन अब जैसा इंस्टीट्यूट जो है ये तो मैंने कहा रूल 42 43, अब रूल 42 43 का फटाफट चार्ट देख लेना, अपोर्शनमेंट ऑफ आईटीसी, और एटलीस्ट इसके ऊपर एक प्रॉब्लम सॉल्व करना और प्रेजेंटेशन रफ में करके जाना, क्योंकि टाइम पे आ, ये आपको प्रॉब्लम तो समझ जाता है लेकिन प्रेजेंटेशन नहीं कर, कर, करते आता है, तो इसलिए एक प्रॉब्लम लेना, उसका कंप्लीट प्रेजेंटेशन, नोट्स कैसे लिखी गई है, क्या लिखी है, उसके ऊपर प्रैक्टिस कर लेना फटाफट। ओके, और उसके बाद में 86A, यहाँ पे आ, जो मैंने ऊपर भी कवर किया था, ये आ, आ, इसके ऊपर एक सवाल आ सकता है, ये अमेंडमेंट है रिस्ट्रिक्शन ऑफ आईटीसी सेक्शन आपको 17, 18, 19 और 20 ये पढ़ के जाना है। अभी बेटा पिछले कुछ एग्जाम में आईएसडी पे सवाल पूछे गए थे कि आईएसडी के आईटीसी डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हो सकते हैं, उस पर पूछा गया था, पर मुझे नहीं लगता है कि इस बार आएगा, लेकिन छोड़ना मत, एटलीस्ट उसका फॉर्मेट तो भी देख के चले जाना कि आईएसडी के क्रेडिट कैसे डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं दो मिनट के अंदर, क्योंकि छोड़ना कुछ मत, क्योंकि कोई हंड्रेड परसेंट कह नहीं सकता कि क्या आएगा और क्या नहीं आएगा। फिर हम बात करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने दिया आरटीपी के, ये दो क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ के जाना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आइदर मेरे क्वेश्चन से या आईसीआई के प्रैक्टिस क्वेश्चन से आप सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में रजिस्ट्रेशन, ये चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन तो आएगा ये चैप्टर से, इसलिए सेक्शन 22, 23 और 24 ये बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, हर क्राइटेरिया इसका अच्छे से पढ़ के जाना। 40 लैक्स का थ्रेशोल्ड, 20 लैक्स का थ्रेशोल्ड, उसके बाद में यहाँ पे एजेंट जॉब वर्कर से रिलेटेड, तो ये अच्छे से आपको पढ़ के जाना है। सेक्शन 25 आपको पूरा नहीं पढ़ना है। अब इसके बाद की प्रोसीजर, ये तीन सेक्शन पढ़ने के बाद प्रोसीजर में इस बार की जो अमेंडमेंट है आधार ऑथेंटिकेशन और रूल 9 की प्रोसीजर, वो एक चार्ट मैंने दिया अमेंडमेंट नोट्स में, वो फटाफट आपने कर लेना है। उसके बाद में 27 सीटीपी एनआरटीपी एक पढ़ के चले जाना है, और rule section 29 cancellation and suspension, ये सेक्शन आपको थोड़ा एक अच्छे से रीड करके चले जाना है कि कहाँ का वॉलेंट्री कैंसलेशन हो सकता है, कहाँ ऑफिसर कैंसिल करता है, क्या उसकी प्रोसीजर है, एक बार ये देख लेना। नाउ क्वेश्चंस की लिस्ट मैंने नीचे दी हुई है। उसके बाद में अगर आप एग्जाम्पशन चैप्टर में आओगे तो एग्जाम्पशन में बहुत सारे सेक्टर है, पर मैंने आपके एग्जाम के लिए कुछ सेक्टर सिलेक्ट किए हुए हैं, ये सेक्टर से आपके एग्जाम में सवाल आ सकता है। Health care sector, legal service, agriculture, transportation, renting of immovable property, entertainment, education sector, इसमें जितने भी एग्जाम्पशन है वो एग्जाम्पशन आप अच्छे से करके जाइए। गवर्नमेंट सेक्टर और R W A to member, एक क्लैरिफिकेशन है कि अगर रेसिडेंशियल वेलफेयर सोसाइटी मेंबर को सर्विस देती है तो सात हज़ार पाँच सौ के नीचे अमाउंट होगा तो एग्जाम्पशन होगा, पर उससे रिलेटेड एक क्लैरिफिकेशन है वो अच्छे से पढ़ के जाना। और एक है कि बाहर से सर्विस जब इंडिया में आती है और इंडिविजुअल या गवर्नमेंट लेता है तो उसको एग्जाम्पशन है, तो वो आईजीएसटी का एग्जाम्पशन है, ये भी एग्जाम्पशन आपने अच्छे से पढ़ के जाना है दोस्तों। नाउ नेक्स्ट बेटा place of supply. Place of supply में आप एक काम करना, सीधा सीधा चार्ट या बूस्टर रिवीजन जो मैंने दिया है वो उठाना और यहाँ पे 10 के पीओएस, 11 के पीओएस वो टेबल फटाफट पढ़ लेना, ठीक है। अब आईजीएसटी रूल्स में से आपको मैं कह देता हूँ सभी रूल्स अच्छे से पढ़, नहीं पढ़ना है आपको, सिर्फ रूल 4 और रूल 7, इस पे मुझे लगता है कि इस बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है रूल 4 और रूल 7 से रिलेटेड, ये अच्छे से पढ़ के जाना है। सेक्शन 16 नो डाउट वो तो रिफंड के लिए इंपॉर्टेंट ही है, जीरो रेटेड सप्लाई, ये सेक्शन 16 का कंसेप्ट अच्छे से पढ़ के जाना है। और एक क्लैरिफिकेशन एक्सपोर्ट सर्विस, यानी अगर हम आउटसोर्स करते बाहर और बाहर के बाहर पैसा जाता है तो वो सिचुएशन में किस तरह से एक्सपोर्ट बेनिफिट मिलेंगे, वो क्लैरिफिकेशन पे सवाल आ सकता है। याद करने के लिए सेक्शन, ये चार सेक्शन आप सेक्शन नंबर के साथ याद करके जाना। अगर इसके सब सेक्शन याद रह पाए तो अच्छी बात है, लेकिन ये डायरेक्ट टेबल से पढ़ के जाना। और ये एरिया में मैं आपको कहूँगा कि अगर आपका चार्ट से फटाफट पढ़ना हो गया और रूल फोर सेवन पे आपने थोड़ा अच्छे से एम्फोसाइज किया तो उसके बाद में जो है बेटा आप यहाँ पे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो तो अच्छी बात है। आरटीपी में एक क्वेश्चन कवर किया गया है तो वो एक अच्छे से देख लेना है आपको, ठीक है। उसके बाद में टैक्स इनवॉइस, इस बार मुझे लगता है कि टैक्स इनवॉइस चैप्टर में ई इनवॉइस पे 99% चांसेस है कि सवाल आ सकता है, इसलिए ई इनवॉइस अच्छे से पढ़ के जाना है आपको, जिस पे डेफिनेटली सवाल पूछा जा सकता है। और क्रेडिट नोट डेबिट नोट के कंसेप्ट, इस पे क्लैरिफिकेशन था क्रेडिट नोट डेबिट नोट पे, ओके, तो वो क्लैरिफिकेशन यानी रिफंड मिलेगा या क्रेडिट नोट डेबिट नोट से एडजस्टमेंट होगी, वो एक क्लैरिफिकेशन अच्छे से पढ़ के जाना है आपको, ओके, जो मैंने चैप्टर के एंड में दिया था। तो ये हमने टैक्स इनवॉइस से रिलेटेड। अगर बात हम रिटर्न की करें तो रिटर्न चैप्टर आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वह है नील रिटर्न बाय एसएमएस। ये अमेंडमेंट में भी मैंने कवर किया है, तो साथ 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 में अमेंडमेंट नोट्स भी देख लेना। और नील रिटर्न के केस में कब नील रिटर्न है, छोटी सी केस स्टडी आपको पूछा जा सकता है। बाकी तो ठीक है, एक जस्ट और लुक करके जाना है। जनरली इंस्टीट्यूट इसमें भी रेक्टिफिकेशन करेक्शन इन जीएसटीआर वन और इसकी टाइम लिमिट क्या है, इस पर भी सवाल कभी कभी पूछती है, तो वो एरिया आपने देख लेना है। बाकी सेक्शन की लिस्ट मैंने दी है, ये सेक्शन नंबर अगर आपको याद रह जाए तो अच्छी बात है। उसके बाद में हम जॉब वर्क की बात करें। अब मैं आपको बताता हूँ इसके बाद के चैप्टर, इसके बाद के चैप्टर के चार्ट जो है, मैंने जीएसटी लास्ट टॉपिक चार्ट्स बनाए हुए हैं, उसकी link, video link as well as उसके पीडीएफ लिंक। अब वीडियो के लिए तो आपको टाइम नहीं मिलेगा, तभी मैंने कुछ क्विक रिवीजन वीडियोस बनाए हैं, तो वो क्विक रिवीजन वीडियोस आपने देख लिए तो दैट्स इनफ, ओके। यानी दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के वीडियोस बनाए हैं, ओके, उसके चार्ट्स भी दिए, उतने देख लिए तो भी चलेगा। अब ये इसके आगे के टॉपिक्स मैं कहूँगा चार्ट से कर लेना, और मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि चार्ट से जैसे ही इसके आगे के टॉपिक्स आपके हो जाएंगे तो आईसीएआई के प्रैक्टिस क्वेश्चन लेना, यानी मेरे क्वेश्चन बुक से ज़्यादा भी, क्योंकि मेरे क्वेश्चन में आपके क्वेश्चन मैच हो ना हो मेरे नंबर से, इसलिए मैं आपको डायरेक्ट कहूँगा। इसके पहले तो ठीक है, इसमें जितने मेरे क्वेश्चन से आप सॉल्व कर पाओ अच्छी बात है, लेकिन आईसीएआई के प्रैक्टिस क्वेश्चंस इस चैप्टर के लिए आपने देख लेना, क्योंकि वो रिपीट होते हैं और आपको अगर रिपीट हो गए एग्जाम में आ गए तो आपको डेफिनेटली उसका फायदा मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आप जॉब वर्क हुआ, accounts and records, e-way bill हुआ, असेसमेंट और ऑडिट हुआ, ये चैप्टर जैसा मैंने अभी कहा वैसा ही आपको करना है। यहाँ पे पूरा चार्ट से करना है आपको, मैं कहता हूँ रेगुलर बुक भी ओपन नहीं करनी है, पर चार्ट अच्छे से कर लेना है और इसके जो क्वेश्चंस है वो अच्छे से कर लेना है, ओके। तो डेफिनेटली आपको इसका फायदा होगा और जल्द से जल्द खत्म हो जाएगा। एडवांस रूलिंग हुआ, बस मेरा चार्ट देख लेना है, चार्ट की लिंक और वीडियो लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। डिमांड रिकवरी हुआ, ओके, डिमांड रिकवरी में भी बेटा ये जो है चार्ट के थ्रू ये चैप्टर्स आपने फटाफट अच्छे से कर लेना है और क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए दिया या आईसीआई का प्रैक्टिस क्वेश्चन आप कर सकते हो।
रिफंड चैप्टर में इस बार जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ तो ये तीन रूल अच्छे से करके जाना, 89 4 A deem export, 89 4 B merchant exporter और 89 4 refund of ITC for ZRS, ठीक है। आ, मुझे ऐसा लगता है कि जो 1.5 टाइम्स वाला जो डोमेस्टिक मार्केट प्राइस वाला क्लॉज आया zero rated supply of goods में, उसके ऊपर सवाल आ सकता है, ठीक है, तो वो आपको एक अच्छे से करके जाना है। Refund of ITC 89(5) in case of inverted tax structure, तो ये पांच रूल आपको अच्छे से करके जाना है, ये बहुत अच्छे से करके जाना है, इसके प्रॉब्लम्स भी अच्छे से करके जाना, बाकी जस्ट जितना रीड होता है उतना रीड कर लेना, पर ये पांच रूल्स आपको अच्छे से करके जाना है, इसकी रिलेवेंट डेट, इसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह एक्सेट्रा। दूसरा मैं आपको कह देता हूँ कि यहाँ पे रिफंड से रिलेटेड आईसीआई का जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है वो भी बहुत अच्छा है, तो वो भी आपने सॉल्व किया तो चलेगा। बाकी कौन से सेक्शन याद रखने मैंने यहाँ दिए, आप उसको सेक्शन को याद रख सकते हो, सेक्शन नंबर। उसके बाद में अगेन ये चैप्टर को ज़्यादा टाइम मत देना, इंस्पेक्शन, सर्च और सीजर जितना मैंने चार्ट में कवर किया बस उतना ही कवर कर लेना, दैट्स इनफ। उसके बाद में ऑफेंस एंड पेनल्टीज, ये चैप्टर बहुत अच्छे से करके जाना, थोड़ा टाइम लेके जाना, इसके ऊपर एक सवाल आता ही आता है ऑफेंस एंड पेनल्टीज पे, सेक्शन 122, 126, 127, 129, 130 और 132। मैंने एक चार्ट बनाया हुआ है, वो चार्ट करके जाना। अगर आपका वो चार्ट होने के बाद फटाफट चार्ट कर लेना और ये क्वेश्चंस आप जरूर सॉल्व कीजिएगा। जो क्वेश्चन ये चैप्टर आप क्वेश्चन पे सॉल्व कीजिएगा, यानी क्वेश्चंस किस तरह से आते हैं एग्जाम में, आईसीआई का प्रैक्टिस क्वेश्चन भी आप ले सकते हो और उस पर ज़्यादा फोकस करना रादर देन थ्योरी, ठीक है। और सेक्शन नंबर की लिस्ट तो मैंने ऐसे यहाँ पे दी है। अपील और रिवीजन, ये चैप्टर में कुछ सेक्शन जो मैंने बताया कि इंपॉर्टेंट है। अगेन आरटीपी में क्वेश्चन कवर किया है वो देख के जाना। आईसीएआई के प्रैक्टिस क्वेश्चंस अगर आप सॉल्व कर पाओ तो ज़्यादा अच्छी बात है। और मिसलेनियस में एक ही इंपॉर्टेंट है एंटी प्रॉफिटिंग मेजर, तो वो आपने एक बार देख लेना, ओके, एंटी प्रॉफिटिंग मेजर। उसके बाद में अगर हम कस्टम्स एक्ट और एफटीपी पे आए बेटा, तो कस्टम सबसे पहले चैप्टर उठाना वैल्यूएशन, और वैल्यूएशन पढ़ते वक्त आपका पूरा एम्फोसाइज होना चाहिए प्रॉब्लम सॉल्विंग, प्रॉब्लम प्रेजेंटेशन। इसमें आ, मैंने अलग-अलग अप्रोच लिए कि अगर एफ एस प्राइस दिया होगा, एफ ओ बी प्राइस दिया होगा, सी आई प्राइस दिया होगा, तो आपने कैसे सॉल्व करना है। इसके लिए एक मैं वीडियो यहाँ पे अटैच करके दूंगा आपको वैल्यूएशन से रिलेटेड। तो ये जो वीडियो है आपको कहाँ से मिलेगा, बहुत से स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है, तो एक वीडियो ये 10-15 मिनट का अच्छे से आपने देख लेना, ओके, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके देख लेना। मैं पूरा प्रेजेंटेशन आपको समझा है तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा और आपको बहुत अच्छे से समझ जाएगा। आ, मैं चाहता हूँ कि आप एक दो प्रॉब्लम का प्रेजेंटेशन करके भी जरूर देख लेना, तो आपको डेफिनेटली नोट्स कैसे लिखा जाता है उस पर एम्फेसाइज करना तो हेल्प करेगा। सेक्शन और रूल्स कैसे रिमेंबर करना है ये मैंने यहाँ पे बताया हुआ है। या एक्शन रेट का एक टेबल मैंने आपको दिया था कि एक्शन रेट कब के होने चाहिए, ड्यूटी रेट कब के होने चाहिए, वो टेबल भी आपने अच्छे से पढ़ के जाना है एग्जाम के पहले, सो that कि आपको कई टाइम पे कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। उसके बाद में बेटा यहाँ पे assessment and date for determination of duty and tariff value, ठीक है। तो अब ऐसे केस में यहाँ सेक्शन 15, 16, 17, 18 और प्रोजेक्ट इंपोर्ट, ये जो है फटाफट पढ़ के चले जाना। ये सेक्शन 15 रिलेवेंट डेट क्या होगी, असेसमेंट कैसा होगा। लेकिन इस बार मुझे लगता है कि फेसलेस असेसमेंट पे एक सवाल आ सकता है। तो फेसलेस असेसमेंट जो है अमेंडमेंट में मैंने कवर किया है, तो एक छोटी सी शॉर्ट नोट आ सकती है, तो वो अच्छी, अच्छे से करके जाना है। फिर एक चैप्टर है drawback, drawback chapter no doubt बहुत इंपॉर्टेंट है। अगेन मैं कहूँगा कि मेरा क्वेश्चनियर उठाओ और क्वेश्चनियर से जितना आप सॉल्व कर सकते हो, थ्योरी पढ़ने के बजाय डायरेक्ट क्वेश्चनियर और क्वेश्चनियर से जितना आप सॉल्व कर सकते हो उतना को सॉल्व आपने करना। आरटीपी में भी इसके ऊपर क्वेश्चन है, तो इस बार ये चैप्टर आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर सवाल आ सकता है, ठीक है। तो ये अच्छे से करके जा रहा है drawback chapter. Mostly question base अगर आप ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, चार्ट देख लिया, क्वेश्चन बेस प्रैक्टिस करोगे तो आपको डेफिनेटली इसमें हेल्प होगा। और उसके बाद में बेटा बैगेज, बैगेज भी आप क्वेश्चन बेस प्रैक्टिस करो, चार्ट देख लो, क्वेश्चन बेस प्रैक्टिस करो, आरटीपी में भी इस बार क्वेश्चन है, तो ये चैप्टर भी आपको थोड़ा अच्छे से करके जाना है और इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पे ज़्यादा एम्फेसाइज करना है, ठीक है। जो सीक्वेंस में मैंने कस्टम्स का ये लिया है उसी सीक्वेंस में आपको पढ़ना चालू करना है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट प्रोसीजर, इसमें जस्ट कुछ क्वेश्चंस पे, कुछ सेक्शन पे ध्यान देना है, जो सेक्शन नंबर मैंने यहाँ लिखे है इसकी लिस्ट भी आपको दी है, बस ये सेक्शन आपको रीड करके जाना है, फिर ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बस ये सेक्शन रीड कर लेना, बात खत्म। और बाकी एक जस्ट ओवरलुक कर लेना पूरी प्रोसीजर इंपोर्ट एक्सपोर्ट प्रोसीजर की। टाइप्स ऑफ ड्यूटी, इसमें एस थ्री सेवन थ्री नाइन का कैलकुलेशन स्ट्रक्चर देख लेना है, as well as warehousing sale होता है तो वो केस में ट्रांजेक्शन वैल्यू या valuation under section three eight whichever is higher, okay, वो वैल्यूएशन कैसे हो सकता है वो एक बार देख लेना। सेक्शन 8, 9 और 9 है, मतलब safeguard, CVD on subsidise article और एंटी डंपिंग ड्यूटी, इसके प्रॉब्लम सॉल्व करना। ओके, यानी थ्योरी अगर नहीं भी हो पाए, एक बार ओवरलुक कर दी आपकी थ्योरी, उसके बाद में इसके जो प्रॉब्लम्स है प्रॉब्लम जरूर सॉल्व करके देखना, तो इसके ऊपर सवाल आ सकता है और टाइम पे आप मैनेज कर सकते हो कि इसके प्रॉब्लम हमने कैसे सॉल्व करने चाहिए। उसके बाद में कंसेशन अंडर कस्टम्स जो पिल्फरेज है, रेमिशन है, तो इसमें सेक्शन 20 एक सेक्शन इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर इंस्टीट्यूट कंटिन्यूस सवाल पूछती है, वो री इंपोर्टेशन, री इंपोर्टेशन के नोटिफिकेशन, और इंस्टीट्यूट ये एरिया में प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछती है, तो ये एरिया में अगर आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चंस मिलते हैं तो वो भी डेफिनेटली देख के जाना है आपको, ठीक है। कस्टम्स के मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिस्ट आपको नहीं दी है, अ, इसमें लिमिटेड केस में मैंने टॉपिक ज़्यादा दिए, जैसे ड्रॉबैक पे क्वेश्चन सॉल्व करो, उसके बाद में जहाँ तक है वैल्यूएशन पे जो भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगते हैं वो क्वेश्चंस फॉर्मेट वगैरह आप देख के चले जाइए तो ज़्यादा आपको बेटर रहेगा। फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में ये चार स्कीम आपको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना है और आईसीआई की जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस है वो प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको देख के चले जाना है, ठीक है। कि बस उतना देख के चलो, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी चार स्कीम बाय हार्ट लर्न कर लेना है, ये देख के पॉइंट्स वाइज लर्न कर लेना है और जो कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस है तो वो देख के जाना है। बाकी चैप्टर पोस्ट, स्टोर्स, ऑडिट और रिफंड ये जस्ट ओवरलुक कर लेना जैसे आपको टाइम मिलेगा।
उसके बाद में बेटा मैंने नीचे एक लिस्ट दिया हुआ है, आपको ये नोट्स मिल जाएगी। ये जो लिस्ट है कि आपको टाइम पे जैसे ये ये जो मैंने अभी स्क्रीन पे बताया इसकी पीडीएफ लिस्ट, उसके बाद में टाइम टेबल आपने, मैं अभी जो बताऊंगा टाइम टेबल की किस तरह से आपने पढ़ना चाहिए वो भी मैं आपको ओके यहाँ प्रोवाइड कर दूंगा। Amendment and question of amendment उसके वीडियो और पीडीएफ, कस्टम वैल्यूएशन से रिलेटेड जो है कस्टम वैल्यूएशन रिलेटेड वीडियो और पीडीएफ मैं आपको पूरा प्रोवाइड कर दूंगा, ये आपको मिल जाएगा बेटा। ओके, यहाँ पे W W dot V smart academy dot com slash Vishal sir सभी की लिंक आपको डिटेल में मिल जाएगी और यहाँ पे आपको ये लिंक मिल जाएगी स्लैश विशाल सर पे। यहाँ पे जाइएगा और डिटेल में दे, देख लीजिएगा सभी वीडियो, सभी नोट्स, ओके जो भी अप्रोप्रिएट है मैंने दिए, जैसे इंटरेस्ट का, जैसे मैंने कहा था कि इंटरेस्ट का समरी नोट्स यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद में मैं कस्टम वैल्यूएशन के वीडियोज़ वगैरह भी यहाँ पे ऐड कर दूंगा। मैं ये सेवन दिए, एक दो बढ़ सकते हैं, तो ये पूरा लिस्ट वहाँ पे जो जो भी आपके लिए रिलेवेंट है वो मैं आपको दे दूंगा। ये लिस्ट आज शाम तक अपडेट हो जाएगी, पूरा वीडियो शायद आप अभी देख रहे हो पर आज शाम तक जो है ये लिस्ट पूरी अपडेट हो जाएगी और अपडेटेड लिस्ट पूरी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, हर सपोर्टिंग मटेरियल आपको मिल जाएगा। उसके बाद में जो भी मैंने ऊपर सेक्शन ये दिए हैं तो सीक्वेंस में मैंने अरेंज किए है, आपको सीक्वेंस में ये सेक्शंस यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा बेटा। सीक्वेंस में जो आपको लर्न करके जाना है सेक्शंस, तो यहाँ आपका मैंने टॉपिक वाइज स्टडी प्लान लिया। चलिए अब मैं आपको कहूँगा कि आपने पढ़ाई कैसे करनी चाहिए। ये मैंने बनाया हुआ शेड्यूल है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि आपने स्ट्रिक्टली यही शेड्यूल फॉलो करना है, आपने अपने हिसाब से फॉलो करना है, लेकिन आपको अगर ये टाइम टेबल हेल्प करता है तो डेफिनेटली ये टाइम टेबल फॉलो कीजिएगा। जैसे सत्रह तारीख को आप जो है डीटी का पेपर होके आएंगे, पाँच बजे आप आओगे, फिर मेरा ये लेक्चर देखोगे वन डे बिफोर स्ट्रेटजी, तो मैं समझता हूँ सात बजे आप पढ़ाई करने बैठोगे, तो सात से ग्यारह जैसे मैंने ऊपर बताया वो स्ट्रेटजी फॉलो करके, चलो क्वेश्चंस नहीं पर बाकी की चीज़ें, क्वेश्चंस आपके क्वेश्चंस सॉल्विंग के लिए मैंने सेपरेट टाइम रखा है, साथ साथ में कुछ क्वेश्चन सॉल्व हो जाते तो अच्छी बात है, लेकिन आपने एटलीस्ट चार्ट या फिर जो जो एरिया में मैंने आपको फोकस करने का या अमेंडमेंट का, वो एरिया में सेवन टू इलेवन ये चार घंटे आपको इतने चैप्टर्स कंप्लीट करने हैं। उसके बाद में ग्यारह बजे बैठना है, ग्यारह से साढ़े बारह कस्टम वैल्यूएशन एक चैप्टर को ले लेना है और कस्टम वैल्यूएशन ओके यहाँ पे उसको लेके पढ़ना है। फिर सो जाइएगा, ओके बिल्कुल रिलैक्स हो जाइएगा। सुबह साढ़े पाँच बजे उठिएगा, साढ़े पाँच से साढ़े आठ तीन घंटा पूरा कस्टम्स का जैसे जैसे मैंने ऊपर प्लानिंग का है ओके वो चार्ट बेस प्लस कुछ एरिया में जहाँ जहाँ कुछ सेक्शन पे फोकस करना है, ये तीन घंटे में ख़त्म कीजिएगा। फिर नौ बजे आप फिर से ओके जीएसटी लोगे जिसमें ITC, place of supply, registration, tax invoice और रिटर्न ओके ये कंप्लीट करोगे और स्ट्रेटेजी वही होगी जो मैंने ऊपर कही है। उसके बाद में दो से पाँच तक exemption, job work, account records, e way bill और रिफंड ओके ये चार्ट्स जो मैंने दिए हैं वो फटाफट चार्ट्स ओवरलुक कर लेना। उसके बाद में शाम को साढ़े पाँच बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक, क्योंकि ब्रेक तो चाहिए, आधे घंटे का ब्रेक ले लिया, साढ़े पाँच से साढ़े आठ बजे तक आप बचे हुए चैप्टर्स कंप्लीट कर लेना। और फिर नौ बजे खाना खाने के बाद नौ से ग्यारह ये ऑफेंस पेनल्टी, अपील रिवीजन और F T P, F T P की चार स्कीम आपने फटाफट देख लेना है।
और रात को 11 से साढ़े बारह आप ड्रॉबैक और बैगेज फिर से इसको लोगे, फिर से इसको थोड़ा अच्छे से पढ़ोगे, सो that कि इसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप अच्छा स्कोर कर पाओ। और नेक्स्ट डे 19 को मैंने यहाँ पे सुबह पाँच बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक क्वेश्चनर्स के लिए टाइम दिया है। तो यहाँ जहाँ जो जो क्वेश्चंस मैंने इंपॉर्टेंट कहे हैं वो क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से देखना है। और 12 से डेढ़ बजे तक जो भी एक्स्ट्रा मटेरियल और अमेंडमेंट्स है एक बार अमेंडमेंट्स पे और लुक कर लेना है। इंटरेस्ट की समरी है, uh, या आपको जो भी इंपॉर्टेंट लगता है, जो पॉइंट्स जैसे ड्यूटी रेट, एक्शन रेट कब के लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे आप एक बार और लुक कर लेना। तो इस तरह से मैंने आपका टाइम टेबल बनाया बेटा। आई होप आपको ये टाइम टेबल डेफिनेटली हेल्प करेगा। तो चलिए दोस्तों, मैंने कोशिश की कि एक स्ट्रेटजी आपको बना के दूँ आप, और कौन-कौन से एरिया में आपको फोकस करना है ये मैंने आपको बना के दिया। पर क्वेश्चन सॉल्विंग पे जितना टाइम मिलता है उसमें आपको हर चैप्टर कवर करना है। प्रेजेंटेशन एक बार मेमोरी को जस्ट टच कर देना है कि हाँ ये ऐसा प्रेजेंटेशन है, ऐसा करना पड़ेगा, इस तरह से नोट लिख लेना है। ओके, ज़्यादा कहीं अटकना नहीं है, ज़्यादा कहीं डीप में नहीं जाना है, या कुछ सॉल्व करते नहीं आया तो आपको अरे हम नहीं आ रहा है, नहीं छोड़ दो। ओके, जितना आप अच्छे से और लुक कर सकते हो क्वेश्चंस में उतना आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा दोस्तों। तो यस, आई होप आपका आईडीटी का पेपर जो है इस स्ट्रेटेजी के बेस पे अच्छा जाए और आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिले। 80 के ऊपर आपको टारगेट करना है। और एक बात कहना चाहूँगा बेटा, 10 से 15 मार्क के ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं, बाकी eight, eighty to eighty five marks का पेपर आप बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हो, मुझे ये पता है क्योंकि आपकी पढ़ाई भी होती है। इसलिए मैं कहता हूँ कि पूरा सिलेबस कवर करके जाना है। और 80 टू 85 मार्क्स का पेपर अगर आप अच्छे से सॉल्व करते हो, थोड़ा 10-15 मिनट लेके प्रॉपरली प्लानिंग कर लेना। ओके, अगर ये 80 में से भी 70 मिल जाए तो दैट्स इनफ। ओके, वो 20 मार्क का जो ट्रिकी क्वेश्चन है उसका टेंशन मत लो, दिमाग को बार बार ये कमांड दो कि यस मैं 80 में से 70 क्यों नहीं, 70 लेके ही रहूँगा। ओके, इस यूनिवर्स को, इस दुनिया को ये डिक्लेरेशन दे दो अभी कि या यस मैं 80 मार्क का तो सॉल्व करूँगा और 80 में से 70 लूँगा और ऊपर के 20 मार्क्स के जो है वो बोनस है, उसमें से जितना भी सॉल्व करते हैं मैं सॉल्व करूँगा और मार्क्स लूँगा। पर जब भी आप, जब तक आईडीटी का लास्ट पेपर का लास्ट वर्ड नहीं लिखते हो, ओके, तब तक आपने मानना ही नहीं कि आपको अब 80, बिलो 80 मिलेंगे, आपको मिलेंगे तो अब 80 ही मिलेंगे। फिर बेटा हमने हमारे तरफ से मेहनत कर दी, जितना टाइम हमारे पास अवेलेबल था हमने किया। ओके, अब इंस्टीट्यूट है वो अपना काम करेगी, लेकिन यस आपके पेपर बहुत अच्छे जाएँगे, मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ है। और यस हमें इस बार सीए बनना है और हमारा जो एक सपना, एक ड्रीम था, वो पूरा कंप्लीट करना है। सो, दोस्तों, मैं अब आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। यस, ये दो दिन बिल्कुल पुराने पेपर्स कैसे रहे, क्या रहे, मैं ऐसा कर देता, मैं वैसा कर देता, फॉरगेट इट। मेमोरी याद करेगी, मेमोरी बार बार याद दिलाएगी, पर आपको कंट्रोल करके बार बार करना है, फॉरगेट इट। ओके, ये कहना है, एक कमांड देना है कि फॉरगेट इट, अपने आप को ही डांटना है। और आगे जो है इस पेपर के लिए अच्छा पढ़ने के लिए आप बैठ जाइए, अच्छा स्कोर करने के लिए बैठ जाइए। और एक बात कह देता हूँ, आपके पुराने पेपर कैसे भी गए होंगे, लेकिन अगर इस ग्रुप में दो पेपर आपके अच्छे रहे और अबोव सिक्सटी अबोव सेवेंटी गया आईडीटी, और कोई एक पेपर जो आपने अच्छा सॉल्व किया होगा, तो आप ग्रुप निकल गए समझ लो, मैं लिख कर देता हूँ। सिर्फ दो पेपर आपके अच्छे जाने चाहिए। ये लास्ट पेपर है और ये आपका सबसे बेस्ट पेपर रहेगा। ऑल द बेस्ट दोस्तों। यस, मैं आपके पॉजिटिव रिजल्ट का वेट करूंगा। अगर आप पास हुए, रैंक में आए, तो मुझे ज़रूर फ़ोन कीजिएगा, मुझे ज़रूर इन्फॉर्म कीजिएगा। Thank you, thank you to all of you.